भैया सबसे पहले तो आप सभी लोगों को नमस्कार और राम राम जी साहब। लास्ट टाइम जो मैंने वीडियो डाली है उसका आप लोगों को, आप लोगों का बहुत प्यार मिला उसको, बहुत सपोर्ट मिला है, थैंक यू सो मच। और बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है उसका ओवरऑल। व्यूज़ कम है बट व्यूज़ बहुत शानदार है। बच्चों बहुत छोटा चैनल है हमारा, अभी ग्रोइंग अप है, लेकिन ये बात भी सही है कि हजारों मील का जो रास्ता होता है ना, वो आदमी एक एक कदम से उठाता है। हजारों मील की दूरी को तय करने के लिए आदमी को एक एक कदम चलना पड़ता है और एक एक कदम जाते हुए वो कई हजार किलोमीटर की यात्रा पूरी कर लेता है। तो भाई हर चीज़ की शुरुआत जो होती है वो जीरो से ही होती है। मैं बहुत खुश हूँ, बहुत सेटिस्फाई हूँ दो काम से। एक काम तो ये कि रिस्पॉन्स अच्छा आ रहा है और दूसरा काम ये कि मैं आप लोगों को बेहतर पढ़ा पा रहा हूँ। बहुत जल्द बहुत सारी चीज़ें और अच्छी होंगी आप लोगों के साथ, इन वीडियोस के साथ। मैं आपको पूरे कमिटमेंट से कह रहा हूँ कि पढ़ाऊंगा बहुत शानदार, कॉन्सेप्चुअली मैं आपको बहुत स्ट्रांग कर दूंगा। और आज की जो हमारी क्लास है that is very important to you. और आज की क्लास में हम लोग बातचीत करेंगे राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में कि राष्ट्रपति की शक्तियां क्या-क्या हैं और राष्ट्रपति क्या-क्या काम करता है। ठीक है बच्चों, तो राष्ट्रपति की जो शक्तियां हैं, राष्ट्रपति का जो काम है, वो काम क्या-क्या है, जरा उस काम को हम देखते हैं। भाई सब एंजॉय करके पढ़ेंगे, मस्ती करते हुए पढ़ेंगे, कोई बड़ा हेक्टिक क्लास नहीं होना चाहिए। We should enjoy the class, right. हम सीखेंगे कि राष्ट्रपति क्या काम है। ठीक है भाई साहब, देखो तो भाई जो राष्ट्रपति की शक्ति है, काम का मतलब होता है कि राष्ट्रपति क्या कर सकता है और राष्ट्रपति को किस किस क्षेत्र में अधिकार है। तो राष्ट्रपति की शक्ति जो हमारा टॉपिक है आज का, वो क्या भैया, राष्ट्रपति की शक्ति की। एक देश में जैसे कि राष्ट्रपति देश का पहला नागरिक है, राष्ट्र का पहला सिटीजन है, भारत राष्ट्रपति के नाम से जाना जाएगा। राष्ट्रपति जो है भारत के लिए सभी महत्वपूर्ण निर्णय लेगा, निर्णय ले नहीं लेगा मतलब उस पर अपनी सहमति देगा, मतलब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे हम कोई भी काम करते हैं तो राष्ट्रपति के नाम पर करते हैं, लेकिन इंटरनल कौन डिसीजन लेता है, प्रधानमंत्री लेता है। तो इसके अलावा जो है राष्ट्रपति के सभी कार्य क्या-क्या हैं, तो राष्ट्रपति के कार्य क्या-क्या हैं, तो भैया सबसे पहले जो है हम लोग देखेंगे कि राष्ट्रपति के छह कार्य हैं बच्चों, यानी कि राष्ट्रपति छह तरह के काम करता है। जैसे पहला काम अगर हम देखें तो राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति, कार्यपालिका शक्ति। कुछ बच्चों को भाई हिंदी इंग्लिश में प्रॉब्लम होती है तो उसको भी ध्यान रखते हैं। कार्यपालिका शक्ति को बोलते हैं executive power, E X E C U T I V E, executive power. यानी कि जो राष्ट्रपति है कार्यपालिका के संदर्भ में उसकी शक्तियाँ क्या है। अगर हम दूसरा देखें तो विधायी शक्ति। विधायी शक्ति का मतलब हो गया बच्चों लेजिस्लेटिव पावर, इंग्लिश में बोलते हैं इसको लेजिस्लेटिव पावर। अगर आप कार्यपालिका शक्ति है, विधायी शक्ति है, उसके बाद आप देखोगे तो भैया तीसरा है सैन्य शक्ति, सैन्य शक्ति, और इसको बोलते हैं military power, M I L I T A R Y, military power. अगर आप यहाँ से आगे जाओगे तो यहाँ पर एक और आप और देख सकते हो, कार्यपालिका शक्ति है, विधायी शक्ति है, सैन्य शक्ति है, न्यायिक शक्ति, और इसको बोलते हैं जुडिशियल पावर, जुडिशियल पावर। इसके बाद से बच्चों अगर हम यहाँ से आगे देखें तो जो नेक्स्ट होगा वो होना चाहिए वित्तीय शक्ति। वित्तीय शक्ति का मतलब होता है फाइनेंशियल पावर। कितने हो गए? तो सबसे पहले एक हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, चौथा हो गया, पांचवा हो गया, और एक अन्य शक्ति, अन्य शक्ति यानी कि अदर टास्क, अदर पावर। ये अदर पावर का मतलब क्या है? यानी कि इन सभी शक्तियों के अलावा राष्ट्रपति और कौन से काम कर सकता है। तो भाई साहब ये छह तरह के जो है अधिकार हैं राष्ट्रपति के पास। और सबसे पहले तो जो है हमको ये समझना है, सबसे पहले हमको ये समझना है कि जो ये छह तरह की पावर हैं, जो ये छह तरह की बातें की गई हैं, इन छह तरह की बातों में इनकी शक्तियाँ क्या हैं और इसका संबंध क्या है, इसका मतलब क्या होता है। जैसे मैं आपसे अगर कह रहा हूँ कि राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति, राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति, तो भाई सबसे पहले तो समझना ये जरूरी है कि कार्यपालिका होता क्या है और कार्यपालिका के संदर्भ में राष्ट्रपति के पास क्या पावर है। तो भाई सबसे पहले तो आप देखो यहाँ पर, मैं अगर यहाँ पर लिखूं कार्यपालिका, मैं अगर यहाँ पर लिखता हूँ कार्यपालिका, तो हम इसको बोलते हैं एग्जीक्यूटिव। और एग्जीक्यूटिव पावर का मतलब होता है, सबसे पहले तो आप इसका अर्थ समझो कि देश के अंदर जितना भी कानून लागू होता है वो लागू करवाता है राष्ट्रपति। तो कानून लागू करवाता है राष्ट्रपति, तो लागू करवाने के संदर्भ में राष्ट्रपति के पास क्या-क्या अधिकार हैं, यानी कि कानून को लागू करवाने के लिए राष्ट्रपति को क्या-क्या काम करना पड़ता है। तो इसके अंतर्गत जो है राष्ट्रपति को बहुत सारा काम करना पड़ता है। क्या-क्या काम करना पड़ता है? जितने भी लोग कानून को लागू करते हैं या प्रशासन से संबंधित हैं या जो कानून को लागू करवाते हैं, उन सब की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है। उन सब की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है। तो कार्यपालिका शक्ति में जैसे आप पहला पावर देखोगे, कार्यपालिका शक्ति में अगर आप पहला पावर देखोगे तो जैसे पहला पावर क्या है इसके अंदर कि ये जो राष्ट्रपति होगा, ये संघ के सभी मंत्रियों की, संघ के सभी मंत्रियों को नियुक्त करेगा। भाई साहब, ये संघ के सभी मंत्री को नियुक्त करेगा, इस सभी मंत्रियों को नियुक्त करेगा। तो ये अगर संघ के सभी मंत्री को नियुक्त करेगा तो ये क्या मतलब, इसका मतलब हुआ क्या? ये मंत्री मंत्री कौन? देखो भैया, हमारी बात समझो, जब भी नई लोकसभा का चुनाव होता है, यानी कि लोकसभा के अंदर जब भी नई लोकसभा का चुनाव होगा, जैसे अभी 2024 में होने वाला है, अभी 2019 में हुआ था, फिर 2024 में होगा, तो 2024 जब चुनाव होगा तो उसके अंदर जो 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 सबसे बड़ा दल होता है उसका जो नेता होगा उसको तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री नियुक्त कर देगा। प्रधानमंत्री नियुक्त करने के संदर्भ में राष्ट्रपति के पास और भी शक्तियाँ हैं। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि केवल बड़े दल के नेता को ही करता है, लेकिन हाँ सामान्यतः ऐसा करता है कि जो सबसे बड़े दल का नेता है उसको वह राष्ट्रपति के पद पर नियुक्त करेगा और उसी को हम कहते हैं प्रधानमंत्री। जो सबसे बड़े दल का नेता होगा उसको हम कहते हैं प्रधानमंत्री। और वो प्रधानमंत्री फिर ये बताता है कि संसद के अंदर यानी कि लोकसभा के अंदर किन किन लोगों को वह मंत्री बनाना चाहता है। तो भाई साहब, मंत्री के नाम का सलाह तो देता है कौन? प्रधानमंत्री। किसको देगा? राष्ट्रपति को। मंत्री के नाम का जो सलाह है वो कौन देता है? प्रधानमंत्री देता है। किसको देता है? राष्ट्रपति को देता है। और राष्ट्रपति उसी व्यक्ति को जिसके नाम का सलाह प्रधानमंत्री ने दिया है उसको वह मंत्री के पद पर नियुक्त कर देता है। तो नियुक्त करता है राष्ट्रपति, लेकिन मंत्रियों का चुनाव करता है प्रधानमंत्री। क्या आपको इतनी बात समझ में आई? अच्छा, अब इसके अंदर जो है, जैसे देखेंगे आप, संघ के मंत्रियों की नियुक्ति करता है कौन? राष्ट्रपति करता है। तो ये जो मंत्री नियुक्त होंगे करेंगे क्या? तो ये मंत्रियों का जो मुख्य कार्य है, देखो ये मंत्री दोनों काम करते हैं। जब ये संसद में बैठते हैं, बनाते हैं कानून, तो ये लोग विधायिका कहलाते हैं। और यही मंत्री जब क्षेत्र में जा करके, समाज में जा करके, नगर में जा करके और कानून को लागू करवाते हैं, तो इनको बोलते हैं कार्यपालिका। यानी कि एक ही व्यक्ति है मंत्री, जब वह संसद में कानून बना रहा है तो विधायिका है, और जब वही व्यक्ति समाज में जाके कानून को लागू करवाए तो उसी व्यक्ति को हम कार्यपालिका कहते हैं। कार्यपालिका का और भी अंग है, जैसे कि डीएम, जैसे जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है वो कार्यपालिका का अंग है। इवन एक दरोगा, एक एसआई, ये सब कार्यपालिका के अंग है, लेकिन ये लोग विधायक, ये लोग विधायिका नहीं है।
कार्यपालिका का रेंज बड़ा है, कार्य कार्यपालिका में अधिक लोग आते हैं। जैसे डीएम कार्यपालिका का हिस्सा है, विधायिका का नहीं है। मंत्री दोनों का हिस्सा है, क्योंकि वो कानून बनाता भी है और वो कानून को लागू भी करवाता है। तो भैया मंत्रियों का कार्य है कानून को लागू करवाना, देश के लिए कानून बनाना और अपने जो उनके डिपार्टमेंट्स हैं उसमें सर्वोत्तम को प्राप्त करना, ये मंत्रियों का कार्य है। तो जितने भी मंत्री नियुक्त होंगे उनको कौन नियुक्त करेगा? भारत का राष्ट्रपति नियुक्त करेगा और ये इसकी पहली कार्यपालिका शक्ति है। मंत्रियों के अलावा अगर आप देखोगे तो जितने भी राज्य के राज्यपाल हैं, राज्य के राज्यपाल, तो राज्य के राज्यपाल को, राज्य के राज्यपाल को कौन नियुक्त करता है भैया? ये नियुक्त करता है भारत का राष्ट्रपति। राज्य का राज्यपाल भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाएगा। इसके अलावा आप देखोगे तो महालेखा नियंत्रक परीक्षक, महालेखा नियंत्रक परीक्षक, यानी कि जो कैग है इंडिया में, कैग एक पूरा चैप्टर है, मैं इसके बारे में आपसे बहुत डिटेल में बातचीत करूँगा। लेकिन जो कैग है वो कैग की नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा होती है। कैग करता क्या है? तो लेखा जोखा जो है, मतलब भारत सरकार के जो खर्चे हैं उस पर अकाउंटिंग करता है, उस पर ऑडिटिंग करता है और अपनी रिपोर्ट वह राष्ट्रपति को सौंपता है। राष्ट्रपति उस रिपोर्ट को संसद के अंदर लोक लेखा समिति के अध्यक्ष को देता है। अब ये लोक लेखा समिति क्या है, कैग क्या है, ये आने वाले चैप्टर में मैं आपको बहुत डिटेल में बताऊँगा। मतलब पॉलिटी का कोई भी जो ऐसा बात होगा वो छूटेगा नहीं, बस आप विश्वास रखिए। अच्छा पढ़ा रहा हूं तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए, क्योंकि अगर मैं मेहनत कर रहा हूं और अच्छा पढ़ा रहा हूं तो मुझे भी अधिकार है आ, लोगों तक पहुंचने का, मुझे भी अधिकार है लोगों तक जाने का, मुझे भी अधिकार है सम्मान पाने का। तो अगर आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करोगे तो कहीं ना कहीं मेरे लिए बहुत इंकरेजिंग होगा, आ, ये मेरे लिए बहुत उत्साहवर्धक होगा। अगर मैं अच्छा पढ़ा रहा हूँ तो ऐसा करना, नहीं अच्छा पढ़ा रहा हूँ तो कोई बात नहीं, आप बस देख लो, आ, जो ठीक लगे वो आप कर सकते हो। खैर, मैं आपसे कह रहा था कि तो संघ के मंत्रियों की नियुक्ति, राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति, महालेखा नियंत्रक परीक्षक की नियुक्ति, इसके अलावा जैसे महान्यायवादी की नियुक्ति, महान्यायवादी की नियुक्ति, और इसके अलावा महान्यायवादी के अलावा अगर आप देखोगे महान्यायवादी की नियुक्ति, और इसके अलावा जैसे जो है आपका वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति, जो वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं इनकी नियुक्ति, या इसके अलावा संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति, या आप देखोगे तो अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति, महिला आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति, और ऐसी तमाम नियुक्तियाँ हैं जो राष्ट्रपति के द्वारा होती हैं। तो ये इसका कार्यपालिका का पहला कर्तव्य है कि ये तमाम अधिकारियों की नियुक्ति करेगा। तो कार्यपालिका शक्ति में राष्ट्रपति का पहला कार्य है कि वो जो ऐसे प्रशासनिक अधिकारी हैं या जो आयोग के अध्यक्ष हैं उन सबकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है बच्चों। तो ये तो था हमारा पहला काम। इसके अलावा जो है इसके अलावा जो है, अगर आप देखोगे तो राष्ट्रपति जो है, इन लोगों को इनके पद से मुक्त भी करता है। जो दूसरा काम है, क्या करता है कि राष्ट्रपति इन लोगों को इनके पद से मुक्त भी करता है। जैसे मान लीजिए कैग को हटाना है तो कैग को हटाने के लिए जो है ठीक वैसा ही प्रावधान है जैसा कि सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए है। या कैग को हटाने के लिए लोकसभा, राज्यसभा की आप कह सकते हो कि सहमति आवश्यक है। अगर आप महान्यायवादी को हटाना चाहते हो तो महान्यायवादी जो है अपनी स्वेच्छा से त्यागपत्र दे सकता है सरकार के हट जाने के आधार पर। या इसके अलावा जो है तमाम ऐसे प्रावधान हैं जो जो आधार बनते हैं। जैसे अब संघ के मंत्री हैं तो उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, लेकिन उनको हटाएगा भी कौन? राष्ट्रपति ही हटाएगा, लेकिन बिना प्रधानमंत्री की सलाह पर नहीं हटा सकता है। गाइस, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। बिना सहमति के नहीं हटा सकता है। तो इसके अलावा आप देखोगे तो इनकी नियुक्ति करता है और दूसरा पॉइंट ये कार्यपालिका में कि उपरोक्त सभी अधिकारियों की, उपरोक्त सभी अधिकारियों को उनके पद से मुक्त करता है। उपरोक्त सभी अधिकारियों को उनके पद से मुक्त कर, मुक्त करता है। ठीक है बच्चों, तो ये जो है इसका एक मुख्य कार्यपालिका शक्ति जो का जो कार्य है वो ये एक मुख्य कार्य है कि अधिकारियों की नियुक्ति करना और उनके पद से उनको हटाना। दूसरी बात यह है कि जितना भी, जो तीसरी बात है कि जितना भी संघ राज्य क्षेत्र है, जितना भी संघ राज्य क्षेत्र है, संघ राज्य क्षेत्र, जितने भी यूनियन टेरिटरी हैं, उन सभी यूनियन टेरिटरी में राष्ट्रपति के प्रतिनिधि के द्वारा ही वहां का संचालन होता है प्रशासन का। मतलब सभी संघ राज्य क्षेत्रों में राष्ट्रपति के प्रतिनिधि के द्वारा ही, उपराज्यपाल के द्वारा ही वहां का गवर्नेंस चलाया जाता है। तो वहां पर भी राष्ट्रपति का एक तरीके से प्रत्यक्ष रूप से क्या है, आप देखोगे तो शासन वहां पे चलता है, राइट। तो ये दो काम, तीन काम इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भारत के अंदर जितना भी कानून बनता है, जितना भी कानून बनता है वो कानून राष्ट्रपति की सहमति के बाद ही कानून बनेगा। यानी कि मान लीजिए अगर देश में कोई कानून बनना है तो वह लोकसभा, राज्यसभा के द्वारा बिल जब पास हो जाएगा और उस पर जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देगा तब जाकर के वह देश में कानून बनेगा। तो यानी कि कानून बनाने के टाइम पर राष्ट्रपति की सहमति जो है वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है और जब तक वो अपनी सहमति नहीं देगा तब तक कानून नहीं बनेगा। तो देश के अंदर जो कानून लागू होता है, जो अब इंप्लीमेंट होगा वो राष्ट्रपति के द्वारा ही लागू होता है। तो बच्चों ये थी इनकी कार्यपालिका शक्ति। और इस पर जो है अगर आपको कोई डाउट रहता है, कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स में जाओ, आप कमेंट करो। मुझे उम्मीद है आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद से हम लोग बातचीत करेंगे विधायिका शक्ति पर, यानी कि विधायी शक्ति क्या है, राष्ट्रपति की विधायिका शक्ति क्या है, हम उस पर बातचीत करेंगे बच्चों। ठीक है भाई, अब देखिए जरा विधायी शक्तियों को। अब देखिए विधायी शक्तियों को, ये विधायी शक्तियां क्या हैं, थोड़ा यहां से लिखता हूं साफ साफ करके यहां से। विधायी शक्ति, तो बच्चों इसको बोलते हैं लेजिस्लेटिव पावर, लेजिस्लेटिव पावर बोलते हैं इसको। क्या है लेजिस्लेटिव पावर, क्या है? तो भैया जो लेजिस्लेटिव पावर है तो इसमें जो है सबसे पहला काम तो ये है कि जब भी हम लोकसभा को, लोकसभा को, राज्यसभा को और राष्ट्रपति को जोड़ते हैं, राष्ट्रपति को जोड़ते हैं, तो इससे बनती है हमारी संसद, इससे बनती है हमारी संसद। यानी कि बिना राष्ट्रपति के सहमति के संसद का निर्माण नहीं हो सकता, या बिना राष्ट्रपति के मौजूदगी के या बिना राष्ट्रपति के संसद का निर्माण नहीं हो सकता है। तो जो पहला काम है बच्चों वो क्या है कि इन तीनों के योग से ही क्या बनता है बच्चों, इन तीनों के योग से क्या बनता है, संसद बनती है। कभी भी कोई पूछता है आपसे कि संसद के कितने अंग हैं, तो तीन अंग हैं। कौन कौन? लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। लेकिन अगर कभी कोई पूछता है कितने सदन हैं, तो इसके दो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। ये इसके दो सदन हैं, आप इसको ध्यान रखेंगे। इसके बाद जो विधायी शक्तियों में दूसरा काम है, जो दूसरा सबसे महत्वपूर्ण कार्य है कि कोई भी कानून, कोई भी कानून तब तक नहीं बन सकता, तब तक नहीं बन सकता जब तक राष्ट्रपति, जब तक राष्ट्रपति अपनी सहमति ना दे दे, अपनी सहमति ना दे दे। अगर देश के अंदर कोई भी कानून बनना है तो वो तभी बन पाएगा जब राष्ट्रपति उस पर अपनी सहमति दे दे। जो नेक्स्ट पॉइंट है तीसरा विधायी काम में बच्चों, जो राष्ट्रपति की विधायी शक्तियां हैं वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहां से राष्ट्रपति की पावर का आपको एहसास होता है, राष्ट्रपति के पावर का एहसास होता है यहां से। राष्ट्रपति की विधायी शक्तियां सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। और देखिए क्या है, तो जो तीसरा पावर है उसमें कहा गया कि आर्टिकल 108 है, संविधान में जब आप संविधान को पढ़ने जाओगे तो उसके अंदर आर्टिकल 108 है और 100 आर्टिकल 108 में संयुक्त अधिवेशन की बात की गई है। संयुक्त अधिवेशन की बात की गई है। आर्टिकल 108 में संयुक्त अधिवेशन की बात की गई है और इसको हम लोग कहते हैं ज्वाइंट सिटिंग। ज्वाइंट सिटिंग कहते हैं। ये भैया ज्वाइंट सिटिंग क्या है? तो राष्ट्रपति के रेफरेंस में एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ज्वाइंट सिटिंग होता है, जो संयुक्त अधिवेशन होता है, इसको बुलाने का अधिकार, इसको बुलाने का जो अधिकार है वो केवल राष्ट्रपति के पास है। संयुक्त अधिवेशन को बुलाने का अधिकार केवल राष्ट्रपति के पास है, यानी कि राष्ट्रपति ही ज्वाइंट सिटिंग करा सकता है। लेकिन ज्वाइंट सिटिंग क्या है? तो भाई ज्वाइंट सिटिंग का मतलब ये होता है कि जैसे मान लो भाई साहब ये हमारी संसद है और संसद के अंदर दो सदन है, एक है आपका लोकसभा और दूसरा क्या है बच्चों, दूसरा है राज्यसभा। एक लोकसभा है और दूसरा क्या है, राज्यसभा। भैया मान लो कि यहाँ पर जो मेंबर हैं, ये जो मेंबर हैं बच्चों, ये 545 हैं। ये मेंबर कितने हैं? 545, अभी 543 हैं, 543 हैं। और राज्यसभा के अंदर अभी जो मेंबर हैं अधिकतम 250 हो सकते हैं और 250 मेंबर हैं। मान लीजिए कि किसी दिन, आ, किसी दिन का मतलब ये है कि राष्ट्रपति ज्वाइंट सिटिंग कब बुलाएगा? राष्ट्रपति ज्वाइंट सिटिंग का मतलब यह है कि राज्यसभा को बुला करके और इसके अंदर बैठा दे। ज्वाइंट सिटिंग का मतलब यह है कि राज्यसभा के सदस्यों को बुला के यहाँ बैठा दे और बैठा करके वोट डलवा दे। तो भैया ये राष्ट्रपति ज्वाइंट सिटिंग करता कब है? राष्ट्रपति ज्वाइंट सिटिंग कब करता है? देखिए, मान लीजिए कि लोकसभा के अंदर कोई बिल है जो पास हो गया है, लोकसभा के अंदर कोई बिल पास हो गया है और वो बिल जो है छह महीने से अधिक के टाइम से राज्यसभा में लंबित पड़ा हुआ है। मतलब यहाँ से बिल पास हो गया है, यहाँ से पास नहीं हो रहा है, ये लोग पास नहीं कर रहे हैं। राज्यसभा में सरकार का बहुमत होगा, इस, इस बात की कोई गारंटी नहीं होती है। लोकसभा में बहुमत होता है तो यहाँ आसानी से बिल पास हो जाता है, लेकिन राज्यसभा में बहुमत के संभावनाएँ कम रहती हैं क्योंकि भारत के अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग पार्टी की सरकारें होती हैं और वही सरकारें यहाँ के लोगों को भेजती हैं। तो हो सकता है कि पूरे बीजेपी, मतलब बीजेपी का पूरे भारत के राज्यों में सरकार ना हो, तो यहाँ पर जो लोग हैं वो बीजेपी के पार्टी के ना हो, वो अन्य पार्टी के लोग हो सकता है। तो मान लीजिए कोई राष्ट्रीय महत्व का कोई विषय है, राष्ट्रीय हित का कोई विषय है और उस विषय पर लोकसभा से बिल पास हो गया है और राज्यसभा में छह महीने से पेंडिंग पड़ा हुआ है, राज्यसभा उस पर अपनी कोई सहमति दे नहीं रही है, लेकिन राष्ट्रपति को लगता है कि राष्ट्रीय हित का विषय है और इस पर कानून बनना चाहिए, राष्ट्रीय हित का मुद्दा है और इस पर कानून बनना चाहिए, तो राष्ट्रपति कहेगा चलो रे चल इधर आ सब, और इधर को लोगों को बुला करके इधर कर देगा। और भाई साहब ऐसे में बिल के पास होने की पूरी पूरी संभावना रहती है, पूरी की पूरी संभावना रहती है बिल की, कि बिल पास हो जाएगा। कैसे पास हो जाएगा? एक पल के लिए मान लो भाई साहब, मान लो यहाँ पर 543 में से जिस दिन वोटिंग हो रहा है 450 लोग प्रेजेंट हैं, मान लो कि 450 लोग प्रेजेंट हैं और यहाँ पर 200, 250 में से 200 लोग प्रेजेंट हैं। तो भैया एक बात बताना कि यहाँ पर बिल पास होने के लिए ये 226 मत कम से कम चाहिए। भाई साहब 50 परसेंट प्लस एक, तो जितने प्रेजेंट हैं उसका आधा, तो इसका आधा दो सौ दो सौ पच्चीस हो गया और प्लस एक तो 226, यानी कि यहाँ से 226 मत जरूरी है बिल पास होने के लिए, और यहाँ से 101 मत जरूरी है बिल को पास होने के लिए, यानी कि 50 परसेंट प्लस एक, तो यहाँ से 101 मत जरूरी है और यहाँ से 450 में से 226 मत का होना जरूरी है। मान लीजिए यहाँ पर सरकार बहुमत में है, यहाँ तो बिल पास हो गया, यहाँ नहीं पास हो रहा है, तो भाई सरकार क्या करेगी, ये राज्यसभा के लोगों को उठा करके कहाँ बुला लेगी, लोकसभा के अंदर। और जब यहाँ पर बुला लेगी तो यहाँ पर देखो भैया 400 लोग तो पहले से हैं, भाई सॉरी 400 लोग पहले से, 450 लोग पहले से बैठे हुए हैं और यहाँ के 200 लोग और आ गए। तो भाई साहब एक बात बताना कि 450 और 200, ये 450 है और 200 है, तो कुल 650 लोग हो गए। अब यहाँ पर 650 में से कितना वोट चाहिए, तो भाई साहब 326 वोट चाहिए, 326 मत चाहिए बिल को पास करने के लिए। तो भाई साहब अगर, अगर ये लोग पास न करें, जो लोग यहाँ विरोध कर रहे हैं वो यहाँ भी विरोध करें, तो बहुत संभव है कि जब 450 सीटें अकेले लोकसभा के अंदर हैं तो हो सकता है कि 450 में से 350 सीटें अकेले बीजेपी की हों। भाई जिस दिन मतदान होगा तो बीजेपी तो अपने सारे सांसदों को बुला लेगी, और 350 अगर अकेले बीजेपी से हैं तो 350 लोग वोट कर देंगे। तो ये, ये वाले इसमें करें ना करें कोई मैटर नहीं करता। ये नहीं होता कि लोकसभा से अलग राज्यसभा से अलग, इकट्ठा बैठे हैं, इकट्ठा मतदान हुआ और अगर मतदान में बहुमत मिल गया तो बिल पास हो जाता है। तो अगर इनको उठा के यहाँ बुला लिया जाए और अगर ये यहाँ पर आके मतदान नहीं भी करे या कम भी करे, भाई 200 में कुछ तो भाजपा की भी सीटें होंगी, तो मान लो यहाँ से 50 लोगों ने कर दिया और जो 50 यहाँ कम पड़ रहे थे वो यहाँ से बढ़ जाएँगे, तो वो बिल पास हो जाएगा। तो जब भी लगता है सरकार को, जब भी लगता है राष्ट्रपति को कि भाई आ, किसी बिल का पास होना जरूरी है, किसी का बिल का पास होना ज़रूरी है और लोकसभा ने पास कर दिया है, राज्यसभा ने पास नहीं किया है, तो ऐसी स्थिति में वो ज्वाइंट सिटिंग करा सकता है। तो ज्वाइंट सिटिंग कराने का अधिकार किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है। मेरे प्यारे बच्चों, अगर कोई भी दिक्कत आपको आती है, मेरे प्यारे भाइयों, कोई भी दिक्कत आपको आती है तो आप मुझे बताओ, मैं आपके साथ बिल्कुल बना हुआ हूं। मुझे उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ रही होगी, राइट। अब इसके बाद से जो है, हटाता हूं इसको। तो विधायी शक्तियों में ये तीन शक्ति महत्वपूर्ण है, आपने देखा अभी समझा। जो चौथी बात है विधायी शक्ति में, जरा उसको देखिए। विधायी शक्ति में चौथी बात है, चौथी बात क्या है? अभी एक जैसे कि संविधान में आर्टिकल 331 के अनुसार राष्ट्रपति को यह अधिकार था कि वह लोकसभा के अंदर दो एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट करेगा, लेकिन अभी इस प्रावधान को हटा दिया गया है, यानी कि एंग्लो इंडियन के प्रावधान को समाप्त कर दिया गया है और अब एंग्लो इंडियन के अपॉइंटमेंट की बात नहीं होती है। तो ये पहले एक विधायी शक्ति थी और अब नहीं है, यानी कि यहां मैं लिख दे रहा हूं आर्टिकल 331 के अनुसार दो एंग्लो इंडियन, ये एंग्लो इंडियन कौन थे भाई साहब? तो एंग्लो इंडियन का मतलब होता है भारतीय प्लस यूरोपीय, केवल यूरोपीय, भारत और यूरोपीय मूल के लोग जो भारत में रह रहे हैं, तो उनके दो लोगों को राष्ट्रपति अपॉइंट करता था, अब नहीं करता है। तो यानी कि अब इस प्रावधान को जो है क्या कर दिया गया बच्चों, समाप्त कर दिया गया, यानी कि अब ये प्रावधान खत्म हो गया है। अब अगर आप यहां से आगे आओगे तो जैसे पांचवा, पांचवा जो है विधायी कार्य क्या है, तो जो पांचवा विधायी कार्य है, तो संविधान के अनुच्छेद 80 के अनुसार, जो संविधान का आर्टिकल 80 है, इसमें 80 के अनुसार, आर्टिकल 80 के अनुसार जो राष्ट्रपति होता है वह 12 लोगों को राज्यसभा के अंदर नॉमिनेट करता है। राष्ट्रपति 12 सदस्यों को राज्यसभा के अंदर नॉमिनेट करता है। अब ये 12 सदस्य कौन होते हैं? तो भाई साहब ये लोग चार फील्ड से हो सकते हैं, संगीत है, कला है, साहित्य है और विज्ञान है। तो संगीत, कला, साहित्य और विज्ञान। अब ये भैया 12 लोगों को क्यों नॉमिनेट किया जाता है, क्यों उनको बुलाया जाता है, इनकी आवश्यकता क्या बुलाने की है, राष्ट्रपति के लिए प्रावधान क्यों है? तो भाई साहब इसलिए है कि देश के अंदर जो बनता है कानून, देश के अंदर जो कानून बनता है वो कानून लोकसभा से राज्यसभा से बनता है। और अगर मान लीजिए कि हमको विज्ञान पर कोई बनाना है कानून कि भाई देश के अंदर वैज्ञानिक मनोवृत्ति का विकास कैसे हो, मुद्दा यह है कि आजकल लौंडे जो हैं वो देखते हैं गाना कि दिल वाले गल पियर की फराक वाली, या नदिया के तीरे नैया डोले हमारा सैया डोले हो, गाना देखते हैं बच्चे। तो छोटे छोटे बच्चों के अंदर जो है एक ऐसी मानसिकता का विकास हो रहा है कि अगर हम भी बड़े होंगे, हमारे लिए कोई नैया डोले हिचकोले खाए, ये सब गाएँगे लोग तो हम बढ़िया रहेंगे, अच्छे अच्छे माने जाएँगे। तो बच्चों के अंदर मानसिकता विकसित हो जा रही है हीरो बनने की, और हीरोइन की तलाश में वो मंडराते फिरते हैं। तो जो ये मानसिकता है, ये मानसिकता देश के अंदर देश के लिए खतरनाक है। तो अगर हमको ऐसी एक एक सिस्टम बनाना है कि जिसके अंतर्गत बच्चों के अंदर साइंस का विकास हो, विज्ञान के प्रति रुचि आए, तो ऐसा कोई कानून देश में बने जो विज्ञान को बढ़ावा दे। तो अगर ऐसा कोई कानून बनाना है तो माधुरी दीक्षित तो बताएँगे नहीं कैसे बनेगा, या हेमा मालिनी तो बताएँगे नहीं कैसे बनेगा, वो तो भैया कोई इसरो का साइंटिस्ट ही बताएगा। तो विज्ञान के क्षेत्र में जो ख्याति प्राप्त लोग हैं उनको मौका दिया जाना चाहिए ताकि वो राज्यसभा में आए और देश का रिप्रेजेंटेशन कर सके, देश के लिए बेहतर पॉलिसी निर्माण में अपना सहयोग दे सकें। तो इसीलिए स्पेसिफिक विषय के लोगों को राज्यसभा के अंदर बुलाया जाता है ताकि वो राष्ट्र के अंदर कानून बनने में सहायता करें। तो ये कारण था कि हमने ये किया। अब ये जो 12 लोगों के नॉमिनेशन का प्रावधान है, ये हमने आयरलैंड के संविधान से लिया है। मतलब कभी आपसे अगर सवाल आ जाए कि राष्ट्रपति 12 सदस्यों को नॉमिनेट करता है, तो ये प्रावधान कहाँ से लिया गया है? तो ये प्रावधान हमने आयरलैंड के संविधान से लिया है और आयरलैंड के संविधान से लेकर के हमने अपने भारतीय संविधान में इसको जोड़ा है। अब भैया इसके बाद अगर आप आगे जाओगे तो अगर हम इसकी विधायी शक्ति में देखें, अगला पॉइंट देखें, इसको मैं हटा रहा हूं, आप चाहें तो वीडियो को रोक के स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आप बातों को नोट डाउन कर सकते हैं। भैया पढ़ते जाओ, लिखते जाओ, समझते जाओ और थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सा सपोर्ट इस चैनल के लिए भी रखो, अपने दोस्तों के साथ जोड़ो। चलो एक कम्युनिटी बनाते हैं। मैं आपको पूरे कमिटमेंट के साथ पढ़ाऊंगा। एक हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं तो हम लोग लाइव क्लास भी जल्द ही शुरू करेंगे और लाइव क्लास के अंदर हम लोग आपको इंग्लिश की क्लासेस वगैरह भी प्रोवाइड करेंगे और बेस्ट क्लासेस प्रोवाइड करेंगे, ऐसी क्लास कि आपको फिर कहीं दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। बच्चों इसके बाद अगर हम देखें तो संविधान का जो आर्टिकल 111 है, जो संविधान का आर्टिकल 111 है, आर्टिकल 111, आर्टिकल 111 में कहा गया है राष्ट्रपति के पास वीटो पावर है। राष्ट्रपति के पास क्या बच्चा? वीटो पावर है। ये वीटो पावर क्या होता है? What is veto power? तो भाई जो वीटो पावर है, वीटो पावर का मतलब होता है निर्णय लेने की शक्ति, यानी कि राष्ट्रपति के निर्णय लेने की शक्ति।
राष्ट्रपति का जो है वो निर्णय लेने की शक्ति and that is called veto power. तो वीटो पावर जो है इसका मतलब हुआ क्या? जैसे एक पल के लिए मान लो वीटो पावर क्या है भैया, मान लो अगर कोई लोकसभा ने कोई बिल पास किया, राज्यसभा ने बिल पास किया, लोकसभा से बिल पास होकर के राज्यसभा में चला गया, राज्यसभा ने बिल पास कर दिया, राष्ट्रपति के पास चला गया, और मान लीजिए, मान लीजिए कि राष्ट्रपति नहीं चाहता है कि यह कानून देश के लिए बने। भाई जो सरकारें हैं वो सरकार एक मत की हो सकती है। जैसे मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे, जैसे आज भाजपा की सरकार है, अगर एक बिल पास कर दे कि आज से भारत हिंदू राष्ट्र होगा और अन्य धर्मों के लोगों को यहां सताया जाएगा, मान लीजिए अगर भाजपा के मूड में आया, अमित शाह जो है मूड में आए, उन्होंने ऐसा बिल लेकर रखवा दिया। अब भाई भाजपा जो भयंकर मेजोरिटी में है, लोकसभा में राज्यसभा दोनों मेजोरिटी में है, दोनों से बिल पास हो गया, लेकिन क्या यह कानून देश के लिए ठीक है? क्या इससे अधिकतम जनता का लाभ हो पाएगा? नहीं हो पाएगा ना, अधिकतम लोगों का लाभ नहीं हो पाएगा। भाई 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 हम मानते हैं कि हिंदू यहां पर मेजोरिटी में है, लेकिन अन्य लोगों को भी जीने खाने का हक है, उनको भी जो है समृद्धि पूर्वक, उनको भी जो है खुशहाली से जीवन जीने का हक है, अगर वो कोई उंगली नहीं करते हैं तो। तो भाई उनको भी जीने खाने का हक है, आगे बढ़ने का हक है, समृद्धि से समृद्धि को प्राप्त करने का हक है सभी धर्म के लोगों को, चाहे वह मुस्लिम हो, चाहे सिख, ईसाई, जैन, पारसी, कोई भी हो। तो अगर आज हिंदू राष्ट्र हम घोषित कर दें तो अन्य लोगों के अधिकारों का, मौलिक अधिकारों का शोषण होगा और यह नैतिक रूप से भी ठीक नहीं है। ऐसा बिल पास हो गया, राष्ट्रपति के पास गया, लेकिन राष्ट्रपति को यह पता है कि ऐसा होना ठीक नहीं है। राष्ट्रपति अगर मान लीजिए कि नहीं चाहता ऐसा हो तो क्या कर सकता है वो? भाई अगर कोई बिल राष्ट्रपति के पास गया है तो राष्ट्रपति उस पर तीन काम कर सकता है। राष्ट्रपति उस पर तीन काम कर सकता है। राष्ट्रपति उस पर तीन काम कर सकता है। पहला काम क्या करेगा? अगर कोई बिल गया है किसके पास? राष्ट्रपति के पास, तो राष्ट्रपति उस पर तीन काम कर सकता है। पहला काम, पहला काम कि वह सहमति दे दे, यानी कि बिल आया है, हाँ भैया ठीक है, ओके डन, साइन कर दिया, तो सहमति दे देगा तो वो कानून बन जाएगा। सहमति तो क्या बन जाएगा? वो कानून बन जाएगा। दूसरा काम वो क्या कर सकता है? जैसे पहला काम तो ये कर सकता है, दूसरा काम क्या कर सकता है? वह सहमति ना दे, और अगर वह सहमति नहीं देगा तो बिल वापस हो जाएगा।
बिल वापस हो जाएगा। भाई साहब देखो दो बातें हैं, अगर राष्ट्रपति ने साइन कर दिया तो बन गया कानून, और अगर नहीं किया तो बिल वापस हो जाएगा। और जब बिल वापस होगा, जब भी बिल वापस होगा, और अगर लोकसभा ने, अगर लोकसभा ने दोबारा वही बिल भेज दिया तो राष्ट्रपति साइन करने के लिए बाध्य है, अब उसे साइन करना ही पड़ेगा। राष्ट्रपति साइन करने के लिए बाध्य है और अब उसे साइन करना ही पड़ेगा, राष्ट्रपति मना नहीं कर सकता है। तो राष्ट्रपति मना भी नहीं कर सकता है भाई साहब, अगर मना कर दे दोबारा बिल आ जाए तो उसे साइन, उसे साइन करना पड़ेगा। तीसरी बात है कि भैया अब राष्ट्रपति टेंशन में है यार, सहमति दे रहे हैं तो भी खराब, नहीं दे रहे हैं तो भी खराब, तो दिमाग उसको घूम रहा है, टेंशन में है कि अब क्या करें क्या करें क्या करें भाई। तो उसके पास एक और शक्ति दिया गया है जिसको हम बोलते हैं पॉकेट वीटो। क्या बोलते हैं भाई साहब? Pocket veto. इसको हिंदी में कहते हैं जेबी वीटो, जेबी वीटो, पॉकेट वीटो और जेबी वीटो। तो जेबी मतलब एक ही बात है ये, इसका मतलब ये हो गया कि जो भी कानून आया है, जो भी कानून आया है, अब उसको राष्ट्रपति अपने टेबल पर रख लेगा। जो राष्ट्रपति है उस बिल को अपने टेबल पर रख लेगा, ना हां बोलेगा ना ना बोलेगा। लोकसभा कहेगी राष्ट्रपति, कहेगा हम्म, राष्ट्रपति हम्म, साइन कर रहे हो, हम्म, कर नहीं कर रहे हो, हम्म, भैया मतलब जो है कुछ पता नहीं चलने दे रहा है कि क्या मूड है, कर मूड है कि नहीं है, ना हां कर रहा है ना ना कर रहा है, अपने टेबल पे रखा हुआ है। और अगर उसको अपने टेबल पे बिल को रख ले तो उससे कोई भी निर्णय लेने के लिए उसको बाध्य नहीं कर सकता कि ना ही तू, तू ए पर निर्णय ला, नहीं, उसकी मर्जी है। अगर वो टेबल पे रख लिया तो रख लिया, फिर वो और कब तक रखा रहेगा इसका कोई समय सीमा नहीं है। तो जब भी राष्ट्रपति को बिल पर सहमति देने का मूड नहीं होता है तो वह जेबी वीटो का प्रयोग करता है और उस पर अपनी सहमति वो नहीं देता है। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपको यहां तक मेरी बात समझ में आई होगी। अब अगर लोग यहां से आगे बढ़ें, अच्छा एक बात जो है, जेबी वीटो का प्रयोग एक बार किया गया है और वो किया था ज्ञानी जैल सिंह ने। किसने किया था भैया? ज्ञानी जैल सिंह ने। और ज्ञानी जैल सिंह ने ये 1986 में डाकघर मामले में, डाकघर मामले में एक बार पॉकेट वीटो का प्रयोग किया है, जेबी वीटो का प्रयोग किया है। ठीक है बच्चों, डाकघर मामले में एक बार इन्होंने पॉकेट वीटो का प्रयोग किया है and that is important to you. ये बात हम लोगों को समझना इंपॉर्टेंट था। ये राष्ट्रपति की विधायी शक्तियाँ हैं। इसके बाद हम लोग और भी बहुत सारी बातों को करेंगे, बहुत सारी चीजों को समझेंगे नेक्स्ट क्लास में। वीडियो को जरूर देखिए, शेयर करिए, बार बार देखिए, लिखिए, समझिए। मैं आपका भाई हूँ और मैं आपके साथ खड़ा रहूँगा। Thank you so much guys, bye bye, take care.